Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc (3rd) Year में है, Zoology का फ़र्स्ट paper देख रहे हैं, और ये है बेटा mjpru Rohilkhand University Bareilly वालों के लिए। तो जो भी छात्र बरेली से हैं उनके लिए हम Bsc (3rd) Year के लिए Zoology का फ़र्स्ट paper लेके आए हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस ला सकते हैं। इन क्वेश्चनों की संख्या केवल 15 से 16 क्वेश्चन है जो 2022 में आ रहे हैं, और एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन दूँगा जो आपके पेपर में छप के आ रहे होंगे, समझ लो पूरे छपे हुए होंगे, वही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि Paper Hacker YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दें। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो बेटा अब हम हर पोजीशन में आपके साथ में हैं, हर दिक्कत कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हम आपके साथ हर हमेशा खड़े रहेंगे। कोई भी दिक्कत है तो आप हमें व्हाट्सएप पर बता सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दे रखा है, या फिर कमेंट करके हमसे अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है बेटा, तो यहाँ बात करने वाले हैं Bsc (3rd) Year वालों के लिए Zoology के फ़र्स्ट paper के बारे में। ठीक है, इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और मत पढ़ना, मैं अब भी आपसे कह रहा हूं कुछ और मत पढ़ना। इन क्वेश्चनों को आप रट लो, आपके पेपर में यही क्वेश्चन छपे होंगे, आप देख लेना। पहला क्वेश्चन है फिलपाप रोग क्या होता है, फिलपाप रोग के बारे में, और परजीवी ये किस परजीवी के कारण होता है, उस परजीवी का लाइफ साइकिल के बारे में याद कर लेना। फिलपाप रोग किससे होता है, उस परजीवी की लाइफ साइकिल के बारे में, जीवन चक्र के बारे में। चूहे के प्रकार आपसे नहीं पूछेगा। जियो देखो जियोडिया की संरचना, उसके लाइफ साइकिल के बारे में और उससे कौन सा रोग हो जाता है वो आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में ट्रेपनोसोमा की संरचना और उसके लाइफ साइकिल के बारे में याद करेंगे। रेड डाटा बुक क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, लेप्टोकोनेसिया का वस्कुलस इसके बारे में छोड़ दीजिए, इसको आपको नहीं पढ़ना है। उसके बाद में आता है कीटनाशक के बारे में टिप्पणी आती है, कीटनाशक के बारे में टिप्पणी लिखने के लिए वो आप याद कर लेना। दीमक मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, दीमक का नियंत्रण कैसे करते हैं हम लोग, वो तरीके के बारे में आपको याद कर लेना है। परजीविता का कौन सा रोग हो जाता है मैं ऊपर बता चुका हूं, परजीविता और उनसे रोगे होने वाले रोगों पर टिप्पणी पूछ लेता है आपसे, ये क्वेश्चन याद कर लेंगे। ठीक है, और उसके बाद में मत्स्य पालन पर एक निबंध आप याद करेंगे, और मुर्गी पालन जिसे हम कहते हैं कुक्कुट पालन, इस पर एक निबंध याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। रेशम उद्योग का वर्णन is most important, very very important है बेटा। अलवणीय देखो कह सकता है कछुओं का वर्गीकरण, ठीक है, अलवणीय जलीय जो कछुए होते हैं, सॉरी मछली होती है, मछलियों के बारे में और कछुओं के बारे में पूछता है, मैं आपको भी और दिखाऊँगा। मछलियों के बारे में याद कर लेना। और मधु मतलब कि हनी पर, जो आपका शहद होता है उस पर आपके लिए हनी पर एक टिप्पणी पूछता है, ये आप याद कर देंगे। परजीविता मैं ऊपर बता चुका हूं, ठीक है, ये देख लेंगे। फ्लूमिन में इसको नहीं छोड़ देना है, क्षति अनुवंशिक जातियां ये भी छोड़ देना है। मछलियों का आर्थिक महत्व के बारे में याद कर लेंगे, ठीक है, और फ्रोमाला कंट्रोल इसको भी छोड़ देना है, कंट्रोल किस प्रकार से करते हैं ये भी छोड़ देना, ठीक है।
कीट आकर्षित, कीट प्रति आकर्षित पर इस पर टिप्पणी याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और क्रोमोस्टोमोजाइलिज्म इसको भी छोड़ देना है। मछली में होने वाले, मछली में कौन कौन से रोग हो जाते हैं ये याद करेंगे। कीटनाशक पर मैंने ऊपर बता चुका हूँ, कीटनाशक प्रकार उनके टिप्पणी जाती है कीटनाशक पर मैं ऊपर बता चुका हूँ, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। वन जीव संरक्षण, उनके महत्व, उनके उपाय के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है बेटा। उसके बाद में नेशनल पार्क और नेशनल जो अभ्यारण्य होता है, नेशनल पार्क और नेशनल स्मारक, इनके बारे में अच्छी तरीके से याद कर लेना है, ठीक है। शहद पर आर्थिक महत्व के बारे में मैंने ऊपर बता चुका हूँ, हनी के ऊपर टिप्पणी, तो वही क्वेश्चन है, वही आप देखेंगे। भारत में मोती उद्योग के बारे में याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, ये ऊपर बता चुका हूँ तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऊपर इसमें लगा चुका हूँ टिक, ठीक है। और उसके बाद में पढ़ेंगे राइनो नाइरोसरोज प्रोजेक्ट क्या होता है, आप इसको याद करेंगे। और बायोस्फीयर रिजर्व भारत में कितने हैं ये पढ़ेंगे। और प्रोजेक्ट बांध क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद में देखो जो वनवीय संरक्षण क्या होता है, वनों का जीवों का संरक्षण किस प्रकार से करेंगे, ये रोहू मछली वगैरह देख लेना, मछली छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, वाइल्ड लाइफ लाइन ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, बस जो मैंने ऊपर बताया वो देखो क्रोकोडाइल प्रजनन प्रोजेक्ट, इसको क्रोकोडाइल प्रजनन प्रोजेक्ट को देख लेना यार इसको, ठीक है। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन बेटा, इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लाएंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, कोई दिक्कत आती है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video, bye bye.